Yes students, now see the worksheet 1. Question number 1. How many vertexes, sides and angles does a triangle have? ठीक है? यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि जो triangle है, उसमें कितने vertex होते हैं, कितनी sides होती हैं और कितने angles होते हैं. अभी अभी हमने यहाँ पे पढ़ा कि it has 3 vertex, 3 side and 3 angles. तो यहाँ पे हम लिखेंगे 3, 3, 3. ठीक है? सब कुछ 3, 3 ही है यहाँ पे. ओके? सी question number 2. Draw a triangle, name its vertex, sides and angles. तो कुछ इस तरहाँ का triangle बनेगा, जिसकी vertex का आपने क्या देना है? Name देना है. Name means कि आप कुछ भी alphabet लिख देंगे, जैसे यहाँ लिखा है A, B, C. ठीक है? और side, side का भी आपने क्या करना है? Name देना है. तो अगर मैं इस triangle के बात करूँ, तो इस triangle में side कौन-कौन सी है यहाँ पे? यह देखिए A, B है, B, C और C, A. A, B, यह B पे finish हो रहाँ ना? A, B. तो B से ही start करेंगे, B, C. C पे finish हुआ, then C, A. ठीक है? Continution में आपने बोलना है A, B. यह एक side हो गई, B, C, second side, and C, A, third side. राइट? और angle यहाँ पे बनता है angle A, angle B, angle C. या फिर आप इस तरहाँ से भी name दे सकते हैं. तो इस case में आपको middle में वह वाला alphabet लिखना होगा, जो आप angle बताना चारहे हैं. ठीक है? जिस angle को आप explain कर रहे हैं, बता रहे हैं, जिसका name दे रहे हैं, राइट? नाव से तक question number 3, you are given some triangles, name its vertexes, sides, and angles. तो यहाँ पे यह triangle given है, और इस triangle में आपने यहाँ पे इस column में लिखना है इसके vertex, यहाँ पे side, और यहाँ पे angles. तो vertex कौन से हैं यहाँ पे इस triangle के? तो इस P, Q, R, तो comma, comma से separate करके आपने तीनों की name लिख देने हैं, vertex की. ठीक है? Q, P, R, या फिर आप इसको P, R, Q भी लिख सकते हैं, doesn't matter. आपने तीनों के तीनों यहाँ पे लिखने हैं, और इसको separate करना है, comma के साथ. ठीक है? Sides यहाँ पे कौन से बनेगी? Q, P, ठीक है? Q, P भी बोल सकते हैं या फिर आप यहाँ से भी start कर सकते हैं. P, R, R, Q, Q, P. Ultimately वो यहीं पे rotate करके आ जाएगा. Sides की 3 हैं, और angles कौन से हैं? Angle P है, Angle Q और Angle R. इसी तरह से आपके question, जो second है, यह वाला और यह थर्ड वाला, same as it is होंगे. Clear? Now see the question number 4. Count and write how many triangles are there in each figure? आपने count करना है और लिखना है कि कितने triangles हैं यह हर एक figure में. तो यहाँ पे अगर मैं इसको ध्यान से observe करूँ, एक यह हैं यहाँ पे triangle, एक यह वाला triangle बनता है, 1, 2, और यह पूरा complete बन रहा है, यहाँ पे 3. ठीक है? और यहाँ पे अगर हम count करेंगे, यह पूरा complete है, ठीक ह this is 2, 3, 4 and this is 5. तो 5 ही यहाँ पे बनेंगे, this is 1, 2, 3, 4, 5. ठीक है? दुबारा से देखिए, this is 1, this is 2, 3, 4 और यह 5. ठीक है? तो यहाँ पे यह 5 triangles बनते हैं, अब आगे चलते हैं, properties of a triangles.